गाइस होली काफी जादा नस्दीक है और सेंचन भाईया सुबह से जिद करके बैठा है कि उसे भाई एक remote control वाली train चाहिए फ्रैंकिन भाईया मुझे कहीं से भी लाके दो मुझे remote control वाली train भाई यार मैंने कभी नहीं देखी यार पूरे लास एंटरोस में इसमें क्या कमी है देखो भाई एक सीट कर दो यार दो दो जगदेख सकते हैं क्योंकि भाई सिम्योन भी बेचता तो है कहीं ने कहीं या रिमोट कंट्रोल गाड़ियां उसके हैं हम लोग देख सकते हैं नहीं तो भाई हम लोग 24x7 पे पता कर सकते हैं फ्रेंकिन भाई अगर कहीं नहीं मिले ना तो आप मुझे बना के दोगे भाई अब इतनी भी जिद मत करो या तुम हम लोग कैसे बनाएंगे कैसे भी फ्रेंकिन भाई या आपको बनाना पड़ेगा भाई यार अच्छा ठीक है चलो अच्छा देखते हैं सबसे पहले हम लोग एक बात देख लें पीडियम पे और भाई उसके बाद 24 बाई 7 जो सौप होती है जहां भाई ट्वाइस वगरा बिखते हैं वहाँ पे हम लोग देख लें वैसे हां मज़ा तो आता है भाई रिमोट कंट्रोल वाली ट्रेन चलाने में गैस क्या ही मज़ा आता है मतलब रिमोट कंट्रोल से कहीं भी लेके चले जाओ ट्रेन को वैसे नॉर्मली यार लोग कार वगरे चलाते हैं या कोई ट्रक वगरे रिमोट कंट्रोल की चलाते हैं एंड गैस आप लोग जल्दी सी इस वीडियो पर लाइक कर दो, हाँ दोस्तो फटा फट इस वीडियो पर लाइक एंड चैनल को सब्स्राइब कर दो, बिल्कुल भाई तब तक हम लोग पहुंसते हैं, प्रीमियम डिलक मोटर स्पोर्ट सिम्योन के पास, गैस तो हम लोग या पनी ले चलते हैं अंदर, और यार सिम्योन क्या हाल चालें, अरे फ्रैंकलिन कैसे आना वह तुमरा, भाई मुझे अगा सब्सक्ण करें चलो कर लेते हैं, वैसे क्या करोग यार यार सबसे जित किया यार कि उसे एक ट्रेंज चाही रिमोट कंट्रोल वाली चलो कोई नहीं मैं देखता हूं यार कोई यह अगर मिल गई तो ठीक है ठीक है फ्रैंकिन चलो मिलते हैं फिर हाँ भाई मिलते हैं अब हम लोग निगलते हैं यार 24 बाई 7 वो सौप भी किदर है वो भी मुझे ढूड़ना पड़ेगा चलो कोई बात नहीं यार हम लोग चलते हैं अभी जल्दी से या 24 by 7 पे गाइस तो हम लोग यार आ चुके हैं यहां देख सकते हैं एक 24 by 7 सौप है इस पे चलके पता कर लेते हैं यार सेंचैन अगर यहां नहीं मिला ना फिर तो मैं नहीं खरीदने वाला हूँ कहीं से फ्रैंकिन भया फिर आपको बनाना पड़ेगा भाई बनाना पड़ेगा यार अब इतना भी जिद मत करो तुम हलो सेर क्या आपके पास कोई रिमोट कंट्रोल वाली ट्रेन है क्या अरे यार यहां पे भी नहीं है यार सिंचैन और कुछ लेँ लो यार चिप्स, कुरकरे, टॉफी, यहां पे डोनट वगरे रखें और कुछ खान ए दो खालो नई फ्रेंकिन भाई मुझे तो वाई चाहिए भाई तुमने यार गज़ा भी जिद की हो फ्रेंकिन भाई आप बना के दे रहे हो कि नहीं अच्छा ठीक है भाई ठीक है मैं बना के दे रहा हूँ गाई सलो हम लोग यार लेस्टर को जड़ा कॉल करके खूसते हैं भाई यार इसे चाहिए सिंचान को चाहिए एक RC ट्रेंड वो भाई उससे खेलना चाता है ठीक है फ्रेंकिन तुम घर पे आज़ा मैं मिलवाता हूँ उसे ठीक है भाई मैं आ रहा हूँ घर पे चलो गैस चलते हम लोग उसके घर पे देखें ठीक है अच्छा चलो वैसे तुम्हें कैसी ट्रेंड चाहिए बुले ट्रेंड, मेट्रो या फीर जैसी ट्रेंड अपने लॉस एंट्रोस में चलती है वैसी ठीक है बुले ट्रेंड बाई भी ढूणके लाना होगा तुम्हारा आ भाई demand खतम ये नहीं होता है यार चलो ठीके मैं बनाऊँगा वैसे एक बात तो है सिंचन यार इससे कुछ भी पूछो उसका सल्योसन हमेशा दे देता है बिलकुल फ्रेंकिन भाई यार ये बहुत अच्छा एंकल है हाँ यार इससे भाई हमेशा हम लोग मदद लेते रहते हैं और गैस जो भी काम बूलो उसका सल्योसन फटाएक से ये निकाल के देता है चलो अच्छा देखते हैं वो घर पर ही होना चाहिए लेश्टर आगे हो भाई मैं आओ फ्रेंकिन आओ ये रहा वो मेकनिक अच्छा ये बना देंगे ये RC train हाँ हाँ बिलकुल ये बना देंगे हाँ तो यार मुझे एक ना bullet train वाली RC train चाहिए अच्छा bullet train वाली चाहिए तु जाओ कहीं से bullet train जुगार कर क्या हो भाई ये भी बता दो ना यार bullet train कहाँ पर मिलेगी या तुम जंक्यार चलो जो वहाँ पे मिल सकती है भाई जंक्यार में मिल जाएगी क्या तुम से ओरो हाँ बिल्कुल वहाँ पे मिल जाएगी तुमें चलो अच्छा ठीक है वैसे आप बनाएंगे कहां सर मैं उधरी वाइन वुट वाले एरपोर्ट पे बनाऊंगा अच्छा ठीक है सर तो मैं वहीं पे उसे लेके चलता हूँ हाँ बिल्कुल मैं पहुंच रहाँ वहाँ पे चलो गाईस तो वो यार उधर वाले एरपोर्ट पे आ जाएंगे हम लोग ड्राइब करेंगे उसे भाई यार उसका साइज अगर छोटा भी हो जाता तो और भी मज़ा जाता हाँ फ्रेंकिन बईया वो तो है तो भाई हम लोग न पहले बनने देते हैं और उसके बात करते हैं यार लेश्टर से कि क्या भाई उसका साइज छोटा हो सकता है अगर कोई जुगार मिल गया फिर तो मज़ा ही आ जाएगा यार छोटा करके उसे हम लोग मज़तार अपना यूज करेंगे छोटा कर देंग भाई तो तुम उसे कहीं भी ले जाके आराम से खेल सकते हो बिलकुल फ्रेंकिन भाई या तो चलो हम लोग जल्दी से सबसे पहले वहाँ से ट्रेन उठाते हैं चलो गाईस तो आज चुके हम लोग इस वाले जंक के यार्ट पे वैसे से जैन मुझा लगता है कि यह सब यहां खराब परे होंगे ना तब ही तो यहां पे आके फ्रेकिव हुए है हाँ फ्रेंकिन भाई या यह सब खराब होंगे साइट से हाँ यार तो इसको भी बनवाना पड़ेगा मतलब और यह देखो सामने ही तो खड़िये यार एक बुले ट्रेन फ्रेंकिन भाई यह तो काफ़ी सांदार लग रही है बिलकुल भाई इसमें देखो क्या कमाल का लुक है भाई मुझे लगता यह बहुत ज़्यादा स्पीड वाली ट्रेन है फ्रेंकिन भाई यह बहुत ज़्यादा फास्टेस ट्रेन है मुझे पता है बैइ सबसे fastest world में हाँ फ्रेंकिन भाई यह सबसे fastest train है बैइ क्या बात है यार और look देखो look भी इतना ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है चलो तो यार फटवट इसे लेके चलें लेकिन यहाँ पर एक ही क्यों है यार अच्छा एक वहाँ भी है पीछे वाला पेसंजर वाला डबा है वैसा पैसंजर इसमें बैठते हैं लेकिन यह देखो यह इसका पीछे का डबा है और एक और चाहिए होगा नहीं या तब तो यह complete होगा पीछे का हिस्सा भी हैं कर होना चाहिए चलो अच्छा खोस दें यार हो सकता है दूसरे साइड में हो, आज़ो संचान, इधर भी मुझे कुछ दिखाई तो दे रहा है, रैंकेट भीया, ये रहा, हाँ यही तो है, एंड गाइस ये देख सकती हूँ, ये तो उल्टा पड़ा हुआ है, इसे हमें सीधा करना पड़ेगा, ये गाइस देख सकते हैं, दूसरा हिस्सा है, मतलब ये पीछे वाला है, आगे वाला उदर रखा हुआ है, डबा भी पीछे का रखा हुआ है, और ये गाइस इसके पीछे का है, चलो तो यार, हमारी ट्रेन कम्प्लीट हो चुकी, इसे अब हम लोग फड़ा फट लेके चलते हैं, वहाई एरपोर्ट पे, एक मूड क्या रहो, ये सामने रखा तो है, ये ट्रक इतना बड़ा सा, इस पे लोड करके ले चलते हैं हम लोग, रखा जाएगी वह सब, हाँ यार, रखा जानी चाहिए, आओ देखते हैं, अच्छा, गर रखा गई तो हम लोग लेके चलेंगे, इसमें तो कोई सीट ही नहीं चलो अच्छा, इस पे ले चलके हम लोग जड़ा इसे लोड करें ट्रेन को, चलो तो गाईस, यार, हमने इसे ऊपर देख सकते हो, लोड कर लिया है, काफी ज़्यादा उचाई पे रुकों में दिखाता हूँ इसे आराम से, ये दिखो गाईस, एकदम इसको टॉप दिखा करके भी ये कितना छोटा हो सकता है, और उसके लिए भी भाई, हमें लेश्टर से पूछना पड़ेगा, कि हो भी पाएगा या फिल ने, क्योंकि यार, कोई कंफार्म नहीं कि इसका साइट छोटा करते हैं हम लोग, चलो अब जल्दी से वैसे ले की चले एरपोर्ट पे, एरपोर्ट यहां से करीब में ही है, वो देखो गाईस, वहाँ दिखाई दे रहा है सामने, ये देख सकते हो, हम लोग बहुँच चुके हैं, तो चलो फटप फटप इसे यहां से उतारें, वैसे वो सब आए नहीं यार, अभी तक, चलो कोई बात में है, सिंचन तुम ऐसा करो न, यहां पर वेट करो, और इस ट्रेन का भाई देख भाल करते रहना, ऐसा नहों कि भाई कोई और इसे डामेज कर दे, ठीक है फ्रेंकिन भाई, आप जाओ दूसरी वाली लेकर आओ, चलो तो अब हम लोग यहां पर इसे उतार देते हैं, मेरे ख्याल से, वैसे आप ल हाँ भाई, जल्दी से करवाना और तब तक मैं सेकेंड वाली लेकर आता हूँ, फ्रेंकिन भाई, वैसे इसका कलर आपको अच्छा लग रहा है, भाई, कलर अगर कुछ और रहता तो और भी अच्छा लगता, रेड या यलो ऐसा कुछ रहता, फ्रेंकिन भाई, इसका कलर ह हैं, भाई, अच्छा ठीक है, चलो, रेड भी करवा देंगे, ठीक है, सिंचान, वैसे अभी मैं लेकर आता हूँ, उसके बाद हम लोग इसका कलर भी लेने चलेंगे, ठीक है, फ्रेंकिन भाई, मैं तब तक उनका बेट करता हूँ, चलो गाईस, तो अब हम लोग निकलते ह तो गाईस, इसमें वील्स बड़े ही स्मूद से, मतलब ये कितनी तेज़ चलेगी यार, जब इसे हम लोग आर्सी ट्रेन की तरह यूज करेंगे, मज़ा आएगा भाई, वैसे, चलो गाईस, अब हम लोग इसे यहां सैसे घुमा लेते हैं, भाई, बड़ा टाइम लग अब इसे भी हम लोग जल्दी से उता रहें यहां से, और सिंचन काम कैसा चल रहा है, रैंकिन भाई, ये ये लोग काम तो कर रहे है, देखने कब तक बनाते हैं, हाँ भाई, यहां पर देखो कर तो रहाई ये, लैस्टर क्या हो रहा है यार, रैंकिन बस ये पीछे अब इसे यहां से, और यार, लैस्टर एक बात पूसना है, यार, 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 इतनी बड़े साइज की ये सब तो ट्रेने, इसका साइज छोटा हो सकता है किसी तरह, आँ, हाँ, फ्रेंकिन, हो तो सकता है, यार, बहाई, हो सकता है, यार, जो हुमेन लैब है, लोस है, मतलब, स्मॉल लाइट एक जानते हो, जो डोरिमॉन के पास रहता है, हाँ, हाँ, मैंने सुना तो है, उसके बारे में, हाँ, तो वैसा ही, एक लाइट तयार किया गया, वहाँ पे, वो टॉर्च अगर हम लोग इस पर जलाएंगे, तो ये सब छोटे हो जाएंगे, अच है, जब मुझे लगता है, इस इंजन के लिए पूरा ट्रेन तयार करी देना चाहिए, चलो ठीक है भाई, तो हम लोग उसका कलर भी कर देंगे, रेड कलर, और भाई, हम लोग वो टॉर्च भी लेते आएंगे, जो इसमॉल करने वाला टॉर्च वाह हुमेन लैब्स में है, तो ठीक है गाई, सबसे पहले हम लोग जल्दी से पीछे वाला हिस्सा इसका लेके आते हैं, और ये लास्ट भी आ चुका है, जिसी हम लोग इसे पीछे लगाने वाले हैं, तो ये गाई, तीन बोगियों की हमारी ट्रेन रहेगी, मितलब आगे एक इंजन हो गया, एक X2 को ये बेन रहें से कार सब्सक्राइब करो हम लोग को, जल्दी से 100k तक पहुचना है, चलो तो guys हम लोग human labs आ चुके हैं यहाँ देखो सामने board लगा हुआ है भाई यार यह car हमारी नीचे से अराम से निकल जाएगी भाई एकदम कैसे हमने तोल केंट्री मारी है वैसे guys सबसे पहले तो हम लोग अपनी car को यहाँ पार कर देते हैं और मुझे लगता है न कि जो हमारा या torch है वो भाई इस तीन नमबर वाले gate में ही होगा क्योंकि guys अकसर आप लोग देखोगी जो भी हमारा important चीज रहता है जो भी यहाँ से कुछ चुराना रहता है वो सब इसी में रखते हैं तो चलो भाई हम लोग यहाँ चलते हैं चुप कैसे देखें भाई सेटरराज खुलाय की बंद है एक घुसा मालते हैं भाई अगर खुला होगा तो खुल जाएगा और यही देखसकते हो guys हम लोग अन्दर आ चुके हैं और अब भाई अंदर चलते हैं यार इन सीलियों से फटा फट अंदर और देखें भाई यहां पर अभी फिलाल तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है मैं अपने हाथ में ना एक गन ले लेता हूँ गैस कोई भी रहा सामने ना हम लोग उसे सीधा उड़ा देंगे क्योंकि गैस हमें वो टॉर्च किसी भी हाल में चाहिए सिंचान को भाई किसी भी हाल में हमें वो RC ट्रेन बना के देनी है अराम से भाई धीरे से स्केट को खोलते हैं और यहां पे कोई भी नहीं दिखाई दे रहा है चलो तो गैस अब हम लोग बाहर चलें एक मिनट इन सब केजों में हो सकता यार यहां पे यह सब केज बने हुए हैं इन सब में तो नई दिखाई दे रहा है यहां पे भी यार केज है यहां पे भी है गैस इन सब केज में हो सकता यार मुझे तो लग रहा है एक मिनट ये देखो गैस मेरा सक एकदम साही निकला यहाँ देखो गैस यहाँ नीचे एक टॉर्च रखा हुआ है और मुझे लगता है यह वाई वाला टॉर्च है जो भाई किसी गाड़ी का साइड छोटा कर देगा जैसा कि लैस्टर ने मुझे बताया तो चलो भाई इसे हम लोग खोलें किसी तरह लेकिन खोलेगा कैसे चलो एकाग इस पर गोलियां चलाते हैं भाई टूट जाए यार फ्लीज गाईस यहाँ पर यह काम ने कर रहे गया नहीं एक मिनट भाई यहाँ पर देखो होल हो रहा है मेरे ख्याल से अगर हम लोग ऐसे ही चलाते रहें तो यह तूट सकता है चलो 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 चलाते हैं और गाईस यह देखो भाई यह खुल गया चलो यार यह तो हमारा काम हो चुका है अब जल्दी से यार इसे उठा के हम लोग यहाँ से निकलते हैं हालक यार कोई आया नहीं हम लोग इतनी सारी गोलियां चलाएं चलो लगता है न कोई है नहीं यहाँ पे चलो फटा फट उठाके इसे निकलते हैं तो यह देख सकते हो गाईस हमने अपने हाथ में इसे ले लिया है इस टॉर्च को यहाँ पर भाई यह दिख क्यों नहीं रहा है कि हम लोग भाई जरा उस RC ट्रेन को चला के देखें आखिर वो चलने में दिखती कैसे है चलो तो भाई यही रही अपनी कार फट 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 बैठें इसमें और निकलते हैं सिंचैन के पास उससे फोन करके पूछें कि हम लोग नहीं यार चोड़ो फोन नहीं करते हम कोचेंगे वो भी भाई सौक हो जाएगा कि हम लोग के पास भाई यह स्मॉल करने वाला टॉर्च हाथ लग चुका है और भाई उसका ड्रीमाज पूरा हो जाएगा इतनी हम लोग मैनत किये पीडियम पे गए उसके बाद हम लोग 24x7 वाले सौक पे भी गए कहीं नहीं मिला प्रेंकित भी यह तो बहुत जादा अच्छी लग रही है बस आपने कलर नहीं लाया भाई कलर यार रहने दो याज छोड़ो अब बहुत जादा मैनत लग जाएगा मैंने टॉर्च लिया वह वाला अच्छा टॉर्च ला दिया या लेश्टर तो क्या करना है उसका भाई अभी रुक जाओ यार वो रिमोट बस सेट कर ले उसके बाद मैं तुम्हें रिमोट देता हूँ एक बार चला के देख लो अच्छा ठीक है भाई ठीक है चलो उसे करने देते हैं गाईस थोगल देर हम लोग यहीं पर वेट कर लेंदे उसके बाद भाई एक बार हम लोग चल रही है या फिर नहीं और फिर भाई हम लोग इसका साइट छोटा करके चलाएंगे अब फ्रैंक्लिन सुनो भाई क्या वलेस्टर क्यों बुला रहे हो अरे फ्रैंक्लिन लो यार रिमोट तुम अपने हाथ में इसे चला के देखो भाई यह देखो यार यह कैसा रिमोट हाँ यार ये तोड़ा अलग तरिकेखा है, काफी मस लग रहा है ना, मिलकुल भॉव काफी सभी लग रहा है इससे हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं.. हाँ Brent还 तुम कंट्रोल कर सकते हो चला के देखे हैं.. लोग इसे चला के देखते हैं, चलो गाईस तो देख सकते हो यहाँ पर सारे लोग आ चुके है, अब भाई चलो इसे हम लोग ड्राइब करते हैं जल्दी से एंड ये देख सकते हो गाईस हमने इसे चला दिया है और भाई ये तो यार अभी आवट आफ कंट्रॉल हो जा रही बाई हाँ यार मैंने रोक दिया चलो भाई ये तो काफी ज़दा आउट अफ कंट्रोल हो जा रही है आ फ्रेंक्रीन अभी थोड़ा नया नया है ना इसलिए तुम्हें चलाने नहीं आ रहा है चलो भाई कोई बात नहीं ये जो बनाए है उन्होंने भाई इसे साई से पार्क पर बिल्कुल अंतर तक दोड़ते हुए चल जाओ इस टॉर्च को दिखाते हुए भाई टॉर्च दिखाते हुए अंतर तक जाना होगा चलो ठीक है यार देखते हैं क्या ये काम करता है गैस अगर इसका साइज छोटा होगी तब तो मज़ा आ जाए गया है क्योंकि अभी ये बहुत जादे बड़े साइज की ट्रेन है और इसे ड्राइब करने में काफी जादा दिक्कत हो रही है तो हम लोग भाई चलो दिखाते हुए चलते हैं एकदम भाई हम लोग इस पर फोकस करते हुए जा रहे हैं देखते हैं भाई क्या ये काम करता है सेंटर लाइन में एक दम बनाते हुए, दम, last हम लोग चलते हैं, इसे लेकर, यहाँ से हमें, side जाना होगा, चलो, कोई बात नहीं, हम लोग अब भी इस पे, focus बनाए हुए है, और भ趣 यहाँ से उपर जाना पड़ेगा, यार, set, चलो, ठीक है, अब हम लोग, यार लास्ट तक एकदम पहुँच चुके हैं यार वेट भी करना होगा यार लेस्टर नए फ्रैंकिन जादा वेट नहीं करना होगा एक दो सेकेंड बें यह चेंज हो जाएगी ठीक है भाई चलो यहाँ लास्ट तक हम लोग पहुँच गए अब यहाँ पे खड़े हो जाते हैं देखते हैं क्या भाई यह इसका साइच छोटा होता है और भाई कहा गई हमारी ट्रेन गाईस यह देखो कितनी जाता छोटी सी हो गई है वह भाई सबसे पहले तो हम लोग इस टॉर्च को अंदर रखते हैं और देख सकते हो गाईस यह एकदम छोटी सी हो चुकी है ट्रेन भाई इसे तो अब हम लोग अराम से ड्राइब कर सकते हैं हाँ बिलकुल यार चलो यहां खड़े हो जाते हैं हम लोग और इसे चला की दिखाओ हाँ भाई रुको मैं इसे ड्राइब करता हूँ यह दिखो क्या मस्त यह चल रही है यह तो अब आप कंट्रोल कर ले रहे हो हाँ बिलकुल यार अब मैं एकड़म साइज से कंट्रोल करके इसे चला पा रहा हूँ चलो गाईज जरा हम लोग इसे और दूर लेके चले प्रेंकिन भाई चलाना तुम भी वैसे तुमारे लिए बनी है गाईज देख सकते हो यार लेकिन काफी ज़्यादा कूर लग रही यार एकड़म जमीन पे चलने वाली ये आरसी ट्रेन सच में भाई ये कमाल की ट्रेन सिंचैन के वज़े से बन पाईए और भाई ये सोचो यार कि पूरे लॉस सेंट्रोस में ये किसी के पास भी नहीं है सिर्फ हमारे पास वैसे सिंचैन इसका देख सकतो यार बड़ा ठोटी लग रही है या अगर असली वाली ट्रेन आ जाए फिर तो भाई ये पूरी खराब हो जाएगी मतलब भाई टूट फूट जाएगी पूरी तो चलो गाईज इसे आप वापस ले चलें सिंचैन तुवे में चलाना है इसे हाँ ठीक है भाई लो अब तुम चला लो य कर रहा है चलो गाईज हम लोग इसे यहां लगा देते हैं एकदम सिंचैन के पास में लो भाई चलाओ तुम अभी से गाईज तो अब या देख सकते हो रिमोट सिंचैन के हाथ में देखते हैं वो कैसे चलाता है प्रेंकिन भीया इसे तो बहुत ज़्यादा मज़ा है चला पारी है पता नहीं यार हो सकता है पहुंच भी जाए हाँ फ्रेंकिन भीया अगर घर तक पहुंच पाती है या फिर इसका सिगनल छूटने लगता है चलो गाईज यहां पर देख सकते हो अभी तक तो यह काफी सही चल रही है और जिंचन तुम थोड़ा धीरे ही चलाओ य जा सकती है अरे इसे मैंने बहुत दूर तक बनाया है चलो ठीक है सिंचन जब यह कह रहे है बहुत दूर तक बनाया है तो ठीक है यार जाएगी यह मेरे खहल से घर तक घर तक घर तक चला के देखते हैं लेकिन नई फ्रेंकिन ब्याए यह तो यहां पर सिगनल इसका पूल स्पीड में कितनी चली जाती है यह तो 200 तक मौचने वाली है और काफी ज़्यादा कूल तरीके सी ड्राइब हो रही है चलो ठीक है भाई अभी हम लोग इसे यार अपनी कार पर रखे घर लेके चलेंगे और चौप को भी दिखाएंगे और फिर पता चला वह भी मागने कर दो हाँ दोस्तों जल्दी इस वीडियो पर लाइकेन चैनल को सब्सक्राइब कर दो बिल्कुल भाई अब मिलते हम लोग एक और ऐसे हमेजिंग वीडियो के साथ तिल देन बाई